तो हाजी अली को आने का रास्ता है वो भी डूब जाता है जपानी बढ़ता है और यह जो पत्थर यह तो बहुत ज्यादा सिलिप कर रहे हैं बुद आ नमस्कर दोस्तों आप लोग कैसे हैं यह आज मेरा मुंबई में दूसरा दिन है और आज में आया हाजी अली दारगां जो कि मेरे पिछे देख सकते हैं वीड तो बहुत ही ज़्यादा जो कि हाजी अली दारगां वहाँ पे और में भी भी वहीं पे जा रहा हूं और यहां पर हर एक जात विरादर फिलो गा सकते हैं, और यह समंदर के बीच में जो कि दोढ़ सकते हैं और इस हैड में काफी सारे बिल्डिंगे भी दिख रही हैं जैसे कि भाई Ky Ali दारगा में जाने वालो को भीड देख सकते हैं झाल झाल सो भाई मैं हाजी एली दरगां के पास आ चुका हूँ लेकिन मैं दरगां के अंदर नहीं जाओंगा क्योंकि भीड तो बहुत ही जादा है जो कि आपने देखा ही होगा जो कि रास्ता भी जाम हो जाता है और इस साइड में मैं आया जो कि यहां पे काफी बड़े बड़े पत्थर भी हैं जो कि यहां पे भी काफी ज्यादा भीड़ें और राजी एली दरगां मेरे पीछे है जो कि देख सकते हैं झाल झाल सोभाई मैं जहां पर खड़ा हूँ यहां भी पानी भार जाता जब समंदर में पानी बढ़ता है और जो हाजी अली को आने का रास्ता है ओभी डूब जाता है जब पानी बढ़ता है और यह जो पत्थर यह तो बहुत ज्यादा सिलिप कर रहे हैं योगि इस पर बहुत ज्या मुझा जाए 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 घूमली जो कि काफी अच्छी जगा हाजी अलिकी एक बात बहुत जाए पसंद ही जो कि यहाँ पर हर एक धर्म के लोग आसकते यह बात मुझे बहुत जाए और में यहाँ पे कल्यान में ठेहरा हो अपने एक का का बाइब बाइब